बॉलिवुड एक्टरस नताशा स्टेंकोविक और क्रिकेटर हार्दिक पंडिया के बीच सब ठीक है इस खबर के आने के बाद फैंस ने चैन की सांस ली क्योंकि पिछले कई दोनों तक दोनों का तलाक की अफवाहों ने इतना जोर पकड़ा कि लोगों को लगने लगा कि ये सब सच है लेकिन दोनों ने इस मामले पर चुपी साधे रखी हाला कि लोग ये जानना चा रही हैं कि उन्होंने ऐसा क्यों किया तलाक की खबरों पर ब्रेक लगने के बाद नताशा का एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें एक्टरस जिम में डांस करते हुए नजर आ रही है वीडियो वाइरल होते ही नताशा टोलर्स के निशाने पर आ गई नताशा स्टैन कोविक सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती है पहले अपने नाम के साथ पांडिया सनेम हटाना और फिर तलाग की एफवाहों पर चुक्पी साधे रखने की वज़ा से सुर्खियों में आई नताशा का एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें वो टोलर्स के निशाने पर आ गई है वीडियो को देख जहां कुछ यूजर्स खुश हैं वहीं कुछ ऐसे भी हैं जो सवाल कर उन्हें टोल कर रहे हैं एक यूजर ने लिखा हार्दिक संग तलाग इतना ड्रामा क्यों किया एक अन्य ने लिखा जैसे ही पता चला प्रॉपर्टी से कुछ नहीं मिलेगा लाइन पर आ गई एक अन्य ने लिखा इसी को 70% प्रॉपर्टी चाहिए थी ना एक ने लिखा पती से अटेंशन नहीं मिल रही थी क्या जो तलाग का अफवाहों के साथ सिंपैथी लेनी थी आपको बता दे कि नताशा स्टैनकोविक और हार्दिक पंडिया के तलाग की अफवाहों ने तब जोर पकड़ लिया जब एक्टरस ने अपने नाम से पंडिया सन्ने महटा दिया और अपनी शादी की तस्वीरें डिलीट कर दी थी इस बीच हार्दिक के भाई करोनाल पंडिया ने अपने बेटे और हार्दिक और नताशा के बच्चे अगस्त के साथ खेलते हुए एक दिल चू लेने वाली तस्वीर भी शेयर की थी इसके बाद रूमर्स फैल गए थे कि नताशा और हार्दिक की शादी ठीक नहीं चल रही है वहीं से अपरेशन की रूमर्स के बीच नताशा लगातार क्रिप्टिक पोस्ट कर रही थी जिससे उनके और हार्दिक के तलाक की अफवाओं ने और जोर पकड़ लिया था हाला कि हार्दिक पंडिया को इस सब चीजों से फर्क नहीं पड़ा उन्होंने टी-20 वर्ल्लकप 2024 में अब तक गेंद से शांदार प्रदर्शन किया है बले उनका बला इस टी-20 वर्ल्लकप 2024 में अब तक उतना हल्ला नहीं बोल पाया है पर हार्दिक पंडिया ने एटलीस मिल रही है जिसको आईपल 2024 में मिस किया गया था अब हर कोई बस यही दूआ कर रहा है कि इस वर्ड कप के खत्फ होने के बाद जब हार्दिक पंडिया घर जाएंगे तो अमीद की जाएगी कि हार्दिक और नताशा की बीच सब कुछ ठीक हो जाए और उनके एक खुबसूरत स्टंड था शायद सिंपैथी पाने के लिए आपके इस बारे में क्या राय है आप अपनी राय कॉमेंट सेक्शन में जरूर दीजेगा